ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकात नागरिकता संशोधन बिलनार सी को लेकर देश भर में बवाल हो रहा है वहीं फसलों की नगरी देवन समिती जनपत सहारनपुर में भी जमकर विरोड प्रदर्शन हुए हैं एक सब्ताह तक चले हंगामी के बाद आज सुमवार को हलात सामान ये हैं जिसके चलते जिला प्रशासन ने आठ दिन से बंद इंटनेट सेवाएं बहाल कर दी हैं अलाकि सुरक्षा के द्रिष्टी से देव बंद सहित अती समवेदन शील इलाकों में आरएसी और बड़ी संख्या में स्थानिय पुलिस बलतेनात किया हुआ हैं आपको बता दे कि लोग सभा और राज्य सभा में नागरिकता संशोधन बिलपास किये जाने के बाद देश की राजदानी दिल्ली और लखनव समेतो तर प्रदेश की दरजनों जनपदों में समुदाय विशेश के लोग लोगों ने सडकों पर ना सिर्फ आंदूलन प्राब होने से बच गया जबकि फलों की नगरी देवबंद में अभी भी बनी हुई है सुरक्षा के द्रिष्टी से जिला प्रशासन में स्थानिय पुलिस प्रशासन के अलावा और भी है वहीं जिला अधिकारी आलोक पांडे ने बताये कि एक सब्ता से चल रहे विरोड प्रशानों के बाद भी जनपद में हालात पूरी तरह सामान यह है आकरोशित लोगों को समझाने का प्रयास किया जा रहा है जबकि एक खुद जिला अधिकारी एस पी दिनेश कुमार पी और अधिकारियों ने स्वयम मोर्चा संफाले हुए हैं आच दिन से बंद चल रही इंटरनेट से वाएं भी आज बहाल कर दी गई हैं सारंपुर में एकदम शांती है और एक दू दिन पहले कुछ योग बाहर आये थे जोने नारे बाजी की लेकिन को संधा मुझा जालिया गया है मौल असतर पर मीटिंग चल लही है अभी लावन और की किसी परीके कि कोई प्रम्टम नहीं तो नेट बंद किया गया था लेकि हम आज नेट को दिया गया है